हेलो हाई एवरीवन दिस इस इंजीनियर निखिल पाइंडे वेलकम तो मा यूटूब चैनलेड में टावर इंजीनियर कि इस साल से जो है बिहार जो है आपका जो स्टेट काउंसलिंग जो है वो ओनलाइन मोड में जो है आपको कंड़क्ट कराएगा फिलहाल अभी रेजिस्ट्रेशन की डेट आई हुई है और इसकी काउंसलिंग डेट कब आएगी वो हम आपको जल से जल नोटिफाइड करा देंगे अब आपको अगर रेजिस्ट्रेशन कराना है तो उसके लिए आपको ऑफिस्ट्रेशन वेबसाइट पर जाने की जरूबत है ऑफिस्ट्रेशन वेबसाइट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूँगा आप वहां से चेक कर लेंगे इवन दो आप डिरेट्ली विजिट कर सकते हैं bceceboard.bihar.gov.in अब बच्चो जो आपकी जो रेजिस्ट्रेशन जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होगी आपकी 19 जून 2019 से और आपकी जो एंड अप होगी वो होगी 25 जून 2019 से और जो उसकी फी पीमेंट है आपकी रेजिस्ट्र कि ये जो कॉंसलिंग है आपकी स्टेट में इसमें क्या-क्या चीज़े पार्टिसिपेट करेगा आपके MBBS है, BDS है, BMS है, BHMS और BOMS है बहुत से बच्चे थे जुनको वो बिहार के जो इनको वेटनेरी को लेकर जो है और आयरोवेद के बारे में जो बहुत डौट से कि सर कॉंसलिंग के आओगे तो बच्चों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इनकी जो कॉंसलिंग इन ही में होगी, बट एक चीज़ का इसमें ट्विस्ट है, पहले जो है MBBS और BDS की कॉंसलिंग होगी, जैसी ही ये कंप्लीट होगी, आप्टर देट, योर कॉंसलिंग विल की आपको चाहता हूँ, आपकोकि क्या करृट करने जाने, आपको और वेबसाइट, पर जाना पर जाना जाना है जैसी आप रूपने आपको दान प्रमेशन, आपकty आपको परन प्लोट करने है और अपना सिग्नेचर उसमें, उसके बाद आपकाकी और कैच के इस रही से उसके बाद जो है आपको एक प्रिव्यू मिल जाएगा आपने जो भी फॉर्म दिया हुआ है अगर मालीजे कहीं आप से कोई गल्दी हुई हो तो उस फॉर्म को जो आप एडिट ऑप्शन में जाएगे तो वापी से आपका बैग जाएगा ठीक है तो आप अपन किसी भी के स्टेसी के लिए रहेगी और यह ऑनलें रहेगा जैसी अब रीचलानों का रखी जब आपने डाल देंगे उसके बाद आपको क्या करना है उसको सब्मीट कर देना सब्मीट करने के बाद आपको डॉन्लोड करके जो है आपका रिजिस्ट्रेशन की जो है कॉपी रख ले चेह 6-12 मार्ष्यट होने चेहे है और 14 की आपके पास एडमीट कार्ट होना चेह है जो की मेंशन है आपके पास डिडेंशाल सर्टीफिकेट डॉमी साइल का रटीफिकेट और कम से कम जो है छे पासपट सब्साइपटो जो है आपको अपने साथ रखना इन सहरे चीनों की आप 3 copy बना के रखिएगा, मैं पास्पोर्ट साइच की बात नी करूँ जो documents है, ठीक है, इससे आपको जो है, किसी तरीकी से कोई परिशानी ना है, और जब आप document verification और submission के लिए जब जाएंगे, Choice Center और College Smith, at that time you have to keep the original copy along with your this Jorox copy, So that's all in this video, I hope you found this video helpful, if you found this video helpful, please like my video, subscribe my channel and don't forget to subscribe the bell icon so that you get notified and share as much as you can, till then bye bye.